हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने malida बनाने की recipe शेयर करूंगी, जो कि बहुत आसान है बनाना और साथ ही बहुत टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होती है। तो आइए शुरू करते हैं आज की recipe. ये मैंने आटा लिया है, नॉर्मल आटा लिया है और इसको नॉर्मल पानी से गूंद लेना है, जिस तरीके से हम रोटी का आटा गूंदते हैं, और आटे में हमें कुछ नहीं मिलाना है। और अब एक चूल्हे पे मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने देसी घी डाल दिया है। आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अब हम हेल्दी बना रहे हैं तो इसमें देसी घी का ही यूज़ कीजिए। और ये मैंने बादाम लिए हैं, बादामों को अच्छे से फ्राई कर लेना है। दो तीन मिनट में ही हमारे बादाम अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। और अब ये मैंने काजू लिए हैं, काजू को भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। और ये देखिए काजू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसको एक अलग बाउल में निकाल के रख लेती हूँ। और ये मैंने किशमिश ली है, किशमिश को भी अच्छे से फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पर, ज़्यादा हाई फ्लेम पर इसको फ्राई नहीं करना है। और सिर्फ दो तीन मिनट में ही देखिए मेरी किशमिश अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसको एक अलग बाउल में निकाल के रख लिया है मैंने। और ये मैंने नारियल लिया है, नारियल को भी बस एक ही मिनट फ्राई कीजिए, नहीं तो नारियल भी एकदम से जल जाता है। मैंने कढ़ाई में वन टेबल स्पून घी और डाला है और उसमें अपने जो ताल मखाने रखे थे उनको भी फ्राई कर लूँगी। ये देखिए मैंने ताल मखानों को दो तीन मिनट ही हुए हैं और ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। और ये देखिए जो मैंने आटा गूंद के रखा था, अब उसकी इस तरीके से पूरियाँ बेल लेनी है। जैसे हम नॉर्मल पूरियाँ बनाते हैं उसी तरीके से हमें अपनी सारी पूरियाँ बेल लेनी है। और ये देखिए मेरी सारी पूरियाँ बेल चुकी हैं। और मैंने ऑयल पहले से गर्म करने के लिए रख दिया था चूल्हे पे, जो कि अच्छे से गर्म हो चुका था। और अब मैंने उसमें एक एक पूरी करके डालती जा रही हूँ। और ये देखिए कितने अच्छे से मेरी पूरियाँ फ्राई हो रही हैं। तो आपको इसी तरीके से सारी पूरियों को फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो पूरियों को देसी घी में भी फ्राई कर सकते हैं। और ये देखिए मेरी सारी पूरियाँ बन के तैयार हो चुकी हैं और इनको इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है और मिक्सी में इसका एक बारीक सा चूरा सा बना लेना है। मिक्सी में डालकर इसको इस तरीके से, ये देखिए मेरा बहुत ही बारीक सा चूरा बन के तैयार है। और इसको थोड़ा ठंडा होने देना है। ठंडा हो जाने के बाद इसमें जो हमने अपने ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे थे वो सारे इसमें ट्रांसफ़र कर देने हैं। और ये देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसको अच्छे से एक चम्मच से मिक्स कर लीजिए। और अब मैंने ये लिया है एक बाउल भर के बूरा। आ, आप चाहें तो इसमें पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं। और ये मैंने इलायची का पाउडर डाला है और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और अगर आपको इसके लड्डू बनाने हैं तो जब ये गर्म होता है उसी टाइम पे आपको बूरा डालना है। अगर आप गुड़ डालना चाहें गुड़ डाल दीजिए। और ये देखिए मेरा बहुत ही मज़ेदार सा हेल्दी malida बनकर एकदम तैयार है। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.